Hello, good evening to all of you. और भाई स्वागत है आपका हमारे ग्रेविटी के प्लेटफॉर्म पे। तो हम आपको जो आज चैप्टर डिस्कस करेंगे that is animal kingdom. एक पे पहले पॉइंट बता दूं, एक मैसेज आया है, कल की क्लास में भी आया था, फिर आते ही सबसे पहले उस शिवाजी महाराज ने सबसे पहले बता दिया, एक क्वेश्चन था, मैं पहले वही बोल दूं। ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन की एफिनिटी, क्वेश्चन दिया है, चैट में दिख जाएगा आपको कि ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन के बीच में जो एफिनिटी है that is primarily depends on, उन्होंने ऑप्शन भी दिए हैं, ऑक्सीजन दिया है, CO2 दिया है, पीएच दिया है, ऑल। सवाल फिर पढ़िएगा, उन्होंने पूछा है कि affinity of haemoglobin with oxygen primarily depends on, तो प्राइमरली अगर आपने कह दिया तो you have to give the one answer, यानी आपको एक ही तो बताना है। प्राइमरली का मतलब सबसे प्राथमिक बताना है। Yes, that is oxygen. Oxygen concentration, जितना ज्यादा ऑक्सीजन कंसंट्रेशन होगा या उसी को आप पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन कहते हैं। तो सर यस, that is आपका आंसर जो आप शिवाजी महाराज ने पूछा। कल भी मैंने जब ऑफ कर ली क्लास तब मैंने देखा उनका ऑप्शन क्वेश्चन था, तो आज मैंने कर दिया। हमारे ख्याल से शिवाजी सेटिस्फाइड होंगे। खैर आज का यस क्लास स्टार्ट हो रही भाई। यस चलिए क्वेश्चन नंबर वन। क्वेश्चन नंबर वन है bilateral symmetry is absent in. तो पहले आप जान लें कि भाई बाइलेटरल सिमेट्री है क्या। यस कलर ले लेते हैं। यस बाइलेटरल सिमेट्री एक बड़ी सरल भाषा में कहा जाता है कि अगर हम किसी भी ऑर्गेनिज्म को ऐसे ऐसे काट दें, मतलब दो बराबर हिस्सों में बढ़ जाए, ये ऐसे समझना बहुत जरूरी है। Yes the term is sagittal plane. एक प्लेन है जिसे हम नाम देते हैं सैजाइटल प्लेन। अगर कोई ऑर्गेनिज्म सैजाइटल प्लेन के वाया अगर हम दो इक्वल हिस्सों में बांट सकते हैं तो yes that shows the bilateral symmetry. अब आप सोचोगे ये नया टर्म कहां से ले आ रहे हैं, एनसीईआरटी में तो दिया ही नहीं है कि सजाइटल प्लेन क्या होता है। तो सजाइटल प्लेन कहलाता है एंटीरियो पोस्टीरियर एक्सिस। जैसे ये वाला हिस्सा हमारा एंटीरियर है और नीचे हिस्सा पोस्टीरियर है, तो एंटीरियो पोस्टीरियर एक्सिस ये हुआ। लेकिन डोर्सो वेंट्रल प्लेन पर अब ये हमारा वेंट्रल, ये डोर्सल, यानी आपको क्या करना है, ये सारे अगर आप देखें, ये एंट्रोपोस्ट अगर मैं ऐसे काटूं, ऐसे काटूं, ऐसे काटूं, ये सारे, ये सारे सारे जो हैं, ये दोनों टर्म डिफाइन करते हैं एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस में भी और डोर्सो वेंट्रल प्लेन पर भी। अब इसी में शब्द जोड़िए मिड, तो पॉइंट है अगर कोई एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस में मिड डोर्सो वेंट्रल प्लेन का सेक्शन होगा तो उसी को हम सजाइटल प्लेन कहते हैं। यस, तो बायलेटरल सिमेट्री के लिए आपकी किताब में लाइन नहीं लिखी है, वहाँ पर लिखा हुआ है कि when the organism is divided two equal part left and right is known as bilateral symmetry. ऐसा नहीं है, आप शब्द सही जान लें, आगे चल के तकलीफ हो जाती है। दूसरा शब्द एक और जान लीजिए कि जो हमारी बायलेटरल सिमेट्री है, and yes that starts, that starts from the Platyhelminthes. Platyhelminthes बोले तो फ्लैट वर्म, यहाँ से शुरू हुई है, इस जगह से हमारी बायलेटरल सिमेट्री पहली बार शुरू हुई, इसके आगे चलती चली गई है। हाँ, एक्सेप्शंस रहे होंगे, ये अलग बात। तो पूछा गया था कि बायलेटरल सिमेट्री कहाँ नहीं पाई जाती, भाई फ्रॉग इसके आगे तो कहीं आएगा ही आएगा, तो वहाँ पर तो है। ओबिलिया, ओबिलिया जो है ये सब प्लेटीहेलमिन्थीस के पहले है, और इलिया ओबिलिया जो आप पढ़ते हैं ये प्लेटीहेलमिन्थीस के पहले है, और इसके पहले अगर आप देखेंगे तो फिर आपके यहाँ बायलेटरल सिमेट्री नहीं है। तो सर यस, मैमल में भी है, देन ऑक्टोपस में भी है, योर आंसर इज ओबिलिया। पूछा गया था बायलेटरल सिमेट्री किसमें नहीं है, बिल्कुल सही आंसर है ओबिलिया, ऑप्शन 2। सबका आंसर बिल्कुल सही है। यस, मैं आपसे कहना भूल गया था, you should be interactive in my session. आप इंटरैक्टिव रहेंगे तो that will be appreciation during the complete session. चलिए, आपका सभी का आंसर सही है। कोई यहाँ संत महात्मा बन के नहीं बैठेगा कि चुपचाप देखेगा। You have to type your answer when you will see the question on the screen. Next question number 2, coelom is a space between. कि सवाल है कि भाई सीलोम क्या है, तो वैसे सरल भाषा में हम कहें तो सीलोम का मतलब होता है बॉडी कैविटी। लेकिन इतनी ऐसी बात नहीं है कि खाली बॉडी कैविटी कह के आप सीलोम कह देंगे। एक्चुअली सीलोम के साथ एक शर्त तो ये हो गई बॉडी कैविटी है, दूसरा शब्द है it must be lined by mesoderm. ये मीजोडर्म से लाइन होना चाहिए, इसकी लाइनिंग जो होनी चाहिए वो मीजोडर्मल होनी चाहिए, तो जाहिर है वो मीजोडर्म से अराइज होना चाहिए।
तो यस, तो सवाल पूछा गया सिलोम एक ऐसा स्पेस है किसके बीच में? पहला ऑप्शन है स्प्लिटेड मेसोडर्म, बिल्कुल सही है भाई। स्प्लिटेड, स्प्लिटेड मतलब टूट जाना, मेसोडर्म स्प्लिट हो जाता है, जैसे कोई लेयर थी वो दरार बननी शुरू होती है। जैसे मान लीजिए ये आपकी मेसोडर्म थी, दिस वन, दिस, ये मेसोडर्म थी, फिर थोड़े समय के बाद इसमें एक दरार नजर आने लगी। एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट अगर आप पढ़ते डिटेल में तो you will see this point. ऐसे देखिए बीच में एक दरार बनने लगी। सर ये स्प्लिटिंग समय के साथ बढ़ती जा रही है और बढ़ती जाएगी, you will get the formation. देखिए वही स्प्लिटिंग बढ़ जा रही है और ये आपके पास एक membrane, this one, yes, that appears outside, ये बाहर की तरफ नजर आने लगी and yes that will form the cavity, ये कैविटी। तो ये सही आंसर बिल्कुल, yes, coelom is a space, yes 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 बिल्कुल। ये फोर्थ आंसर कहां से आ गया भाई? गलत है, जो आंसर कर रहा है फोर्थ वो बिल्कुल गलत है। नहीं बिल्कुल, फिर कई लोग फोर्थ आंसर कर रहे हैं, ये बिल्कुल गलत है। हमारे ख्याल से आपको कुछ कंफ्यूजन हो रहा है। सर अगर इतना कंफ्यूजन है तो पूरी बात सुनिए। मैंने दो बातें आपसे कही कि सिलोम एक बॉडी कैविटी होती है, दूसरी बात must be lined by mesoderm, और तीसरा शब्द जान लीजिए जो आपकी एनसीईआरटी में नहीं मेंशन है। सिलोम हमारे यहां दो प्रकार के होते हैं, एक कहलाता है साइजोसिलोमेट। ये सिर्फ इसलिए मैं बोल रहा हूं कि आप लोग गलत आंसर कर रहे हैं तो कंफ्यूजन दूर कर लीजिए। दूसरा कहलाता है एंटेरोसिलोमेट। एंटेरोसिलोमेट यानी सिलोम दो प्रकार के हैं। अब सर वो साइजोसिलोमेट किसे कहते हैं? साइजोसिलोमेट तब कहते हैं then yes this coelom is formed by splitting of mesoderm, जैसा कि क्वेश्चन के पहले ऑप्शन में नजर आ रहा है। लेकिन एंटेरोसिलोमेट डेवलप तब होता है that is develop from, from mesoderm of gut wall. Gut wall का मैक्सिमम पार्ट जो है वो एंडोडर्मल ओरिजिन का है, लेकिन सारा का सारा नहीं है, उसका कुछ पार्ट मेसोडर्मल होता है that appears as a pouch like, और वही पाउच समय के साथ बड़ा हो जाता है। बॉडी वॉल वाली बात नहीं, आप अपनी एनसीईआरटी में देखिएगा डायग्राम भी बना हुआ है। तो सर ये एक्टोडर्म का कोई प्रश्न ही नहीं उठता है, एंडोडर्म का कोई प्रश्न ही नहीं उठता है, मेसोडर्म एंड बॉडी वॉल कह रहे हैं तो ये भी गलत है, और ये हमारे ख्याल से समझ में आ जाना चाहिए। कोई कंफ्यूजन हो तो जरूर बताएं। आपका सवाल था सिलोम किसके बीच में है, तो फिलहाल जिस शब्द का प्रयोग किया गया है वो साइजोसिलोमेट के लिए किया गया है।
I think it should be okay for you. This next question number 3, the radial symmetry is observed in. Radial symmetry कहां पर पाई जाती है? अब रेडियल सिमेट्री किसे कहते हैं भाई? अभी हमने बायलेटरल आपको बताया, बायलेटरल को हमने बताया जब सजाइटल प्लेन से आप कट करें तो सर ऑर्गेनिज्म दो हिस्सों में बढ़ जाए। अब दूसरा पॉइंट आया रेडियल सिमेट्री किसे कहते हैं, तो रेडियल सिमेट्री कहलाती any plane, any plane that divide organism into the two equal half, but the plane must passes from the center and top to the bottom. ये नहीं लिखा है किताब में। किताब में लोग ऐसे कह देते हैं कोई ऑर्गेनिज्म हम उसको हमेशा दो हिस्सों में बांट सकते हैं, यस, दो हिस्सों में बांट सकते हैं, यस, अगर हम ऐसे काटें, यस, लोग इसे रेडियल सिमेट्री कह देते हैं। सर ये रेडियल सिमेट्री नहीं कहलाती, ये किताब में आपके लिखी नहीं है सर, इसको हम लोग स्फेरिकल सिमेट्री कहते हैं। ये नहीं पढ़ाया जाता आपको, ये स्फेरिकल है, लोग यही याद करते हैं, any plane that is passes via the centre divide animal into two equal half. गलत है सर। सर ये बात इसमें कहनी है सर, आपके पास रेडियल की डेफिनेशन याद कर लीजिएगा क्योंकि एनसीईआरटी में जस्टिफाइड नहीं है। That is any plane passes via centre but from top to the bottom, ये कंडीशन है, from top to bottom, yes, result into the two equal half, दो इक्वल हाफ में बांट देती है। अगर ऐसी कंडीशन आ रही है तो वो रेडियल सिमेट्री कहलाती है। हमारे ख्याल से अब क्लियर हो जाना चाहिए। स्फेरिकल मत याद करिए, हम नहीं कह रहे हैं, लेकिन जो लिखा है थ्योरी में एनसीईआरटी में वो टिपिकली स्फेरिकल की डेफिनेशन लिखी है। क्योंकि स्फेरिकल आपके सिलेबस में नहीं है तो लोग उसी को पढ़ रहे हैं। पॉइंट अभी हम क्वेश्चन पे आ रहे हैं। Radial symmetry is observed in किस में पाई जाती है? प्लेटीहेलमिन्थीज में तो नहीं पाई जाती, यहाँ बाइलेटरल सिमेट्री अभी आपने पढ़ा। सीलेंट्रेटा, सर सीलेंट्रेट्स में देखा जाए यहाँ पर टिपिकली रेडियल सिमेट्री पाई जाती है, सहमत हूं। एस्केलमेंथीज में फिर से बाइलेटरल सिमेट्री पाई जाती है। एनालिड्स में भी बाइलेटरल सिमेट्री पाई जाती है। इकाइनोडर्मेट्स में रेडियल सिमेट्री पाई जाती है। एक्चुअली इकाइनोडर्मेटा जो है काफी एडवांस इनवर्टिब्रेट है, लेकिन वहां पर एम्ब्रियोनिक कंडीशन में बाइलेटरल सिमेट्री है।
अगर यही बात यहाँ लिखी होती इकाइनोडर्मेट्स की जगह पर एम्ब्रियो ऑफ इकाइनोडर्मेट्स, तो मैं रेडियल नहीं कह पाता। तो इकाइनोडर्मेट जो होते हैं एम्ब्रियोनिक कंडीशन से जब एडल्ट की तरफ बढ़ते हैं तो सर उस डेवलपमेंट में अपनी सिमेट्री को चेंज कर लेते हैं। तो आंसर बी और E, yes the first should be the correct answer. हमारे ख्याल से सबका आंसर बिल्कुल सही है। यस आंसर कर रहे हैं रणधीर की एक्टिनोफायरस, बिल्कुल स्फेरिकल सिमेट्री का एग्जाम्पल एक्टिनोफायरस है। सर सन ऑर्गेनिज्म कहलाता है, प्रोटोजोआ का मेंबर है, आपको नहीं पढ़ाया जाता। रेडियोलेरिया भी इन्होंने लिखा है, सर ये भी प्रोटोजोअन्स हैं बट आपको पढ़ाया नहीं जाता, इसलिए मैंने स्फेरिकल सिमेट्री के एग्जाम्पल आपको नहीं बताए। आई होप बात क्लियर हो गई होगी। Next question number 4, incomplete digestive tract यानी the blind sac body plan is found in. Incomplete digestive tract actually जो डाइजेस्टिव ट्यूब है उसे हम दो हिस्सों में बांट देते हैं। सर पहला हिस्सा कहलाता है, अगर हम फर्स्ट वाला पार्ट देखें तो उसे हम लोग कहते हैं दैट इज इनकम्प्लीट, और दूसरा हिस्सा कहलाता है एंड दैट इज कंप्लीट। इनकम्प्लीट और कंप्लीट। जो इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव ट्यूब होती है वहाँ पर सिर्फ एक ओपनिंग पाई जाती है और यस दूसरा हिस्सा बंद होता है। यानी जो पूरी, जैसे आप बाजार जाते हो ना तो एक थैला लेकर जाते होगे, तो उसी तरह का थैला है ये इनकम्प्लीट, यानी it has only one mouth, इनके पास सिर्फ एक मुँह होता है, ओपनिंग कह लीजिए। अब उस ओपनिंग को आप माउथ ही कहोगे, ये भी ध्यान रखिएगा। It act as anus, act as anus, anus levelling नहीं की जाती। आप हाइड्रा को याद करिएगा, वहाँ पर ऐसा ही है। लेकिन जहाँ पर हम कंप्लीट डाइजेस्टिव ट्यूब की बात करते हैं उस जगह पे यहाँ पर दो ओपनिंग पाई जाती है, one act as an mouth and other act as an anus. किसी एक सिरे को आप माउथ कह लें, दूसरे सिरे को एनस कहते हैं। ये तो आप जानते होंगे, ऐसा थोड़ी ना। लेकिन मैं दूसरा शब्द भी आपको बता रहा हूँ, इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव ट्यूब होगी तो उसे हम ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान भी कहते हैं। ये ब्लाइंड सैक कहलाता है। और जहाँ कंप्लीट होगी उसे हम लोग tube within tube body plan कहते हैं, ट्यूब विद इन ट्यूब। ये भी शब्द ध्यान रखिएगा, इसलिए जो क्वेश्चन में लिखा था इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव ट्रैक्ट को लिखा हुआ है ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान। अब सवाल आया कि ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान है कहाँ पर, तो blind sac body plan Annelida में तो बिल्कुल नहीं है, क्योंकि आपके पास जैसे एस्केहेलमिन्थीस शुरू हुआ, एस्केहेलमिन्थीस यानी राउंड वर्म, वहाँ से लेकर कॉर्डेटा तक सभी लोगों में tube within tube body plan है, यहाँ से लेकर कॉर्डेटा तक।
यस, तो आर्थ्रोपॉड में भी नहीं होना चाहिए, मोलस्क में भी नहीं होना चाहिए। Yes, we got the answer Platyhelminthes. Yes, बिल्कुल सबका आंसर सही आ रहा है। Sandeep Rao, Randhir, Haroon Siddiqui, Ram Mohan, Deepika Sarvan and Saurabh Kumar. Everyone is giving the correct answer. Next question number 5, the group Amniota. तो सर एमनियोटा हम लोग उन्हें कहते हैं, उनको कहते हैं जहां पर डेवलपमेंट के दौरान एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन पाई जाती, एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन्स पाई जाती हों, जहां पर पाई जाती हों उन्हें हम लोग कहते हैं एमनियोटा। और जहां नहीं पाई जाती है उन्हें हम लोग नाम देते हैं एन एमनियोटा। यानी दो नाम देने जा रहे हैं, यहां पर नहीं है और यहां पर है। अब एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन है क्या क्या? तो सर चार हैं। एक कहलाती कोरियन, दूसरी कहलाती एमनियन, तीसरी कहलाती है दैट इज एलेंटोइन, और चौथी कहलाती है and yes that is yolk sac. तो जिनके डेवलपमेंट के दौरान ये चार एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन पाई जाती हैं, जो चार पाई जाती हैं उन्हें हम लोग कहते हैं एमनियोट्स। तो यार आंसर कौन किसने किया? शिवाजी महाराज वन आंसर कर रहे हैं और कुछ लोग चार यानी फोर्थ आंसर कर रहे हैं। तय कर लीजिएगा फिर बताइएगा। तो मैं ये कह रहा था जहां पर ये चारों एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन पाई जाएं तो वो एमनियोटा, जहां पे ना पाई जाएं वो एनएमनियोटा कहलाएगा। अब सवाल आया कि भाई ये कहां पाई जाती हैं, तो ये पाया जाता है आपके पास एनएमनियोटा सिर्फ दो जगह पर, फिशेस और एम्फीबिया। दो ही लोग हैं जिसको हम लोग एनएमनियोटा कहते हैं। और जो जहां पर एमनियोटा है इस जगह पर देखा जाए, yes reptile bird and mammal, yes correct answer the four. कोई बात नहीं शिवाजी, गलती हो जाती है, शायद इसीलिए हम लोग क्लास कर रहे हैं कि जो गलतियां हों, जो कंफ्यूजन हो वो दूर हो जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता इससे, लेकिन कोशिश करिए गलत ना हो। तो yes reptile bird and mammal. मेरा सवाल यहां पर आप लोगों से है, जितने लोग चैट कर रहे हैं, करेंगे सभी लोग आंसर, कोई गूगल नहीं करेगा और कोई दूसरे का देखेगा नहीं कि कौन सा आंसर कर रहे हैं। एक सवाल हमारा इस टॉपिक से हट के, आंसर तो आ गया ना। सवाल ये है कि जो एनएमनियोट्स होते हैं उनमें नंबर ऑफ क्रेनियल नर्व कितनी होती है? एकदम अलग मैं सवाल पूछ रहा हूं, नंबर ऑफ क्रेनियल नर्व।
जो एनएमनियोट्स हैं। और जो एमनियोट्स हैं इनमें बात की जाए, इनमें कहा जाए नंबर ऑफ क्रेनियल नर्व कितनी होती हैं, ये आपको बताना है। दोनों में क्रेनियल, तो आप ये मत कहिएगा कि सर ये सवाल क्यों पूछ रहे हो आप टॉपिक से हट के, सो कोई फर्क नहीं पड़ता है ना, जूलॉजी ना। चलिए हम अगले सवाल पे आते हैं, आप तब तक ढूंढ के आंसर करिए। क्वेश्चन नंबर है 6, द फर्स्ट डिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स। एक्चुअली इस धार पे देखा जाए तो हमारे पास दो शब्द हैं, एक है डिप्लोब्लास्टिक और दूसरा है ट्रिप्लोब्लास्टिक। डिप्लो कहा जाए और अगला नाम है ट्रिप्लो का। तो जिनका एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट जो है वो सिर्फ दो ही जर्म लेयर से होता है, दैट इज एक्टोडर्म और एंडोडर्म, तो वो डिप्लोब्लास्टिक कहलाते हैं। और जहां पे तीन हैं, एक्टो, मीजो और एंडो, तो वो कहलाते हैं ट्रिप्लोब्लास्टिक। जब से हमारा मीजोडर्म एराइज हुआ, जब से हमारा मीजोडर्म एराइज हुआ है तो तब से कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ती चली गई है, दैट इंक्रीजेस द कॉम्प्लेक्सिटी यहां पर, क्योंकि most of the our organ system is derived from mesoderm. आपके शरीर में भी जितने सिस्टम हैं उनमें मैक्सिमम जो सिस्टम है वो मीजोडर्मल ओरिजिन के हैं। तो जब तक मीजोडर्म नहीं था तब तक ऑर्गेनिज्म बड़े सिंपल थे। तो सर डिप्लोब्लास्टिक में आंसर इज द सीलेंट्रेट, ये डिप्लोब्लास्टिक है। फर्स्ट ट्रिप्लोब्लास्टिक जो है वो प्लेटी हेलमिन्थीस से शुरू होता है और आगे तक चलता है। हमसे सवाल पूछा गया था फर्स्ट डिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स आर, तो yes answer is the coelenterate, यानी छठे का पहला आंसर सही है, बिल्कुल छठा का पहला आंसर सही है। यस मैं देख पा रहा हूं आंसर पुराना वाला भी सही आ गया, बिल्कुल सर। जो एन एमनियोट्स होते हैं उसमें number of cranial nerve 10 pairs होती हैं, और जो एमनियोट्स होते हैं हम लोग इसी कैटेगरी में हैं, हमारे पास कुल 12 पेयर क्रेनियल नर्व है। बिल्कुल सही, मैंने देख लिया था आप लोग के आंसर होते हैं। हाँ बिल्कुल, संदीप राव कह रहे हैं कि सर पूरी बात बताइए ना, तो सर रेप्टाइल की बात वो कहना चाहते हैं। रेप्टाइल में है 12 पेयर, लेकिन एक्सेप्शन स्नेक्स है, and yes snakes has only 10 pair, snake exception है। तो वो उन्होंने बताया है, तो मैं थोड़ा अवॉइड कर रहा था, उन्होंने कहा पता नहीं आप यहाँ तक झेलोगे कि नहीं झेलोगे। खैर, तो क्योंकि क्रेनियल नर्व का नाम तो नहीं याद करना है, संख्या याद कर लीजिए काफी है। यस आ जाए हम। तो मैं आपसे कह रहा था कि ट्रिप्लोब्लास्टिक की बात जब शुरू होगी तो प्लेटीहेलमिन्थीस से शुरुआत करिएगा, लेकिन इसमें एक कंफ्यूजन है। कुछ लोगों को लगता है कि सिलेंट्रेटा के साथ साथ हमें पोरीफेरा भी तो करना चाहिए, दिस वन, लेकिन मैं सहमत नहीं हूं। क्यों नहीं सहमत हूं? क्योंकि पोरीफेरा में हम लिखते हैं cellular grade of body of organisation, और जहां सेल्स हैं टिश्यू शब्द नहीं है, वहां आप एक्टोडर्म और एंडोडर्म यानी एपिथेलियल टिश्यू शब्द का प्रयोग ना करें।
हालांकि लेवलिंग में लोग करा देते हैं, वहां पर जब आप करते हैं तो मेसोहाइल बीच में रखते हैं, नॉन एम्ब्रियोनिक और एक्टो एंडो कर देते हैं, लेकिन वो टिपिकल एपिथेलियल टिश्यू नहीं है। तो पहली बार एपिथेलियल टिश्यू जो हुआ है वो सिलेंट्रेटा से डेवलप हुआ है, इसीलिए पोरीफेरा अवॉइड करना चाहिए। यहां पे कंफ्यूजन नहीं हुआ आपको क्योंकि पोरीफेरा ऑप्शन में नहीं था, लेकिन अगर पोरीफेरा भी ऑप्शन में होता तो मैं समझ सकता हूं कुछ लोग जरूर फंस जाते। चलिए next question, question number 7, which one of the following statement is wrong? यानी चार स्टेटमेंट दिए जा रहे हैं, बताना है गलत कौन सा है। ध्यान दीजिएगा, sponges exhibit the cellular grade of यानी लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। अभी अभी मैंने कहा ये लाइन बिल्कुल सही है, cellular grade of body of organisation जो है वो स्पॉन्जेस का है। दूसरा पॉइंट है, the digestive system in the Platyhelminthes है only one opening to the outside of the body that serve as a mouth and anus both. तो भैया ये तो कहा ही हम लोगों ने कि ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान है, और क्या कहलाओगे, तो सही ये भी है, लेकिन हम तो ढूंढ गलत रहे हैं ना आपसे। The all animal exhibit the same pattern of organisation of cell, तो भैया ये गलत है, ऐसा नहीं है। जितने भी आपके पास आप जैसे जैसे animal kingdom के मेंबर इवॉल्व होते गए, जैसे प्रोटोजोआ में acellular grade of body of organisation है, सिंगल सेल ही तो है। पोरीफेरा की बात करते हैं तो cellular grade of body of organisation है, yes cellular grade of body of organisation है। फिर सिलेंट्रेटा की बात करते हैं तो टिश्यू की बात करने लगते हैं, प्लेटिहेलमिन्थीस की बात करते हैं तो ऑर्गन्स की बात करने लगते हैं, एंड then एस्केलमिन्थीस से organ system and beyond that. तो सर ये हम लोग को गलत लग रहा है, तो आंसर थर्ड होना चाहिए। और यस सबका आंसर थर्ड आ रहा है, लेकिन फिर मैं देख रहा हूं कई लोग चुपचाप बैठे हुए हैं। तो भैया हम स्वाहा नहीं बीच बीच में करेंगे कि आप आके स्वाहा करने के लिए खड़े हो जाओगे। सुनिए और आंसर करिए, मैं सबके चैट देख रहा हूं, मैंने स्क्रीन लगा रखी है, तो प्लीज ऐसा मत करिए, मुझे भी थोड़ी तसल्ली मिलने दीजिए कि आप मेरी बात सुन रहे हैं, समझ रहे हैं और इंटरेक्टिव हैं। अरे एग्जाम है यार 20 दिन बाद, तो कम से कम अब तो दिमाग चलाइए। चलिए खैर चौथा भी पढ़ ही लेते हैं। In coelenterate the cells perform the cell same function and arranged in the tissue, hence named as a tissue level of organization. Yes सही है बात कि भाई हमने अभी तो कहा कि टिश्यू टर्म की शुरुआत सिलेंट्रेटा से हुई है। Yes everyone is giving the correct answer, seventh का थर्ड होगा। Next eighth, which the following is a correct about the notochord. Notochord के लिए सही शब्द बताएं। एक आपकी किताब में डायग्राम बना है जहां कॉर्डेटा बना होगा, वो डायग्राम है बड़ा इंपॉर्टेंट। देखिएगा जहां कॉर्डेटा की शुरुआत हुई होगी वहां एक ऐसे एलिमेंट्री कैनाल बनी हुई होगी, तो वो एम्ब्रियोनिक कंडीशन दिखाई गई है। फिर एक ऐसे ऊपर ट्यूब बनी हुई है, और एक और ट्यूब बनी हुई है ऐसे। प्लीज जिन्होंने ना देखा हो नोटिस जरूर कर लीजिएगा, वो डायग्राम तो नहीं है इसमें, लेकिन सर ये डायग्राम बेहद इंपॉर्टेंट है, इसलिए क्योंकि इसमें एक की लेबलिंग को हम लोग लिखते हैं नर्व कॉर्ड, नर्व कॉर्ड, और दूसरे को लिखते हैं हम लोग नोटोकॉर्ड। अब एग्जाम में जब ये आता है ना तो बच्चे को डायग्राम याद रहता है और वह सोचता है कि यार नोटोकॉर्ड और नर्व कॉर्ड है, लेकिन अगर हम दोनों को ए और बी लिख दें तो कई सारा बच्चा कंफ्यूज हो जाएगा, कई सारा बच्चा कंफ्यूज हो जाएगा। इसलिए इस जगह पे थोड़ी सी बात आप जरूर ध्यान रखिएगा, अदरवाइज गलती की गुंजाइश बढ़ जाएगी। जो नर्व कॉर्ड होती है वो हॉलो होती है, खोखली होती है, क्योंकि यही नर्व कॉर्ड आगे चल के सीएनएस में तब्दील होती है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम में। तो जाहिर है सीएनएस हमारा खोखला है, लेकिन जो ये नोटोकॉर्ड है ये बाद में स्प्लिट होना शुरू होती है या कन्वर्ट हो जाती है, यूँ समझिए वर्टिब्रल कॉलम में, वर्टिब्रल कॉलम में, यानी सरल भाषा में हड्डी में। दूसरी बात, दूसरी बात ये कि सर नर्व कॉर्ड की जो ओरिजिन है वो एक्टोडर्मल है, सीएनएस है ना, तो हम एक्टोडर्मल कहेंगे, और इसकी ओरिजिन जो है वो मीजोडर्मल है। हमारे ख्याल से आंसर आ गया होगा। पूछा गया है कौन सा इसमें से करेक्ट है नोटोकॉर्ड के लिए, तो डॉर्सली सैचुरेटेड, भैया दिख तो रहा है डॉर्सली, वो वाला पोजीशन तो डॉर्सली है। मीजोडर्मल ओरिजिन, ये भी हमने आपसे कहा मीजोडर्मल है। देन रॉड लाइक, यस बिल्कुल रॉड लाइक है, सॉलिड रॉड लाइक लिख देते तो और मुझे तसल्ली मिल जाती, तो आंसर मिल जाता। तो इसका मतलब all of the these, yes this is the correct answer, और yes you have given the correct answer fourth. जरूरी आंसर करना तो है, लेकिन सर उससे जरूरी है कि इसके पीछे जो पीछे लिखा हुआ है, जो उससे रिलेटेड डायग्राम है या पॉइंट है, वो आपके दिमाग में है कि नहीं। कि हो सकता है कल को एग्जाम में नोटोकॉर्ड की जगह नर्व कॉर्ड लिखा हो, तो ये गलती हो जाती है, इसलिए थोड़ा सा वक्त जरूर दीजिएगा अपनी मेमोरी को। Yes, question number 9, choose the correctly matched pair, यानी जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें जाहिर है तीन गलत होंगे, एक ही सही होगा। जैसे नाम दे रहे हैं Ornithorhynchus platypus, Psittacula pigeon, chameleon wall lizard and tree frog is the Rhacophorus. तो पहली बात देखिएगा रैकोफोरस नाम आपकी किताब में है ही नहीं, आप देखिएगा एग्जाम्पल में तो जहाँ पर होना चाहिए वहाँ है नहीं। जो ट्री फ्रॉग है वो हाइला है, तो भैया ये तो गलत है। वॉल लिजर्ड जो है वो हेमीडैक्टाइलस है, छिपकली जो आपके घरों में होती है, हेमीडैक्टाइलस। लेकिन कैमेलियन का जिक्र है, कैमेलियन का जिक्र है, इसकी फोटो भी बनी हुई है, तो ध्यान ये रखिएगा। कैमेलियन को हम लोग ट्री लिजर्ड कहते हैं, वॉल लिजर्ड नहीं कहते। छिपकली के नाम पे तीन छिपकली का जिक्र आपके एग्जाम्पल्स में किया गया है। एक वॉल लिजर्ड जिसे हम लोग नाम देते हैं हेमीडेक्टाइलस, एक है आपके पास कैमेलियन ट्री लिजर्ड, देखिएगा वो पेड़ पे ही बैठी रहेगी, और तीसरा एक है गार्डन लिजर्ड, गार्डन लिजर्ड, इसे हम लोग कहते हैं कैलूट्स। गिरगिट देखा है आपने, वो ये गिरगिट है। कई बच्चे इसी जगह पर सर कंफ्यूज हो जाते हैं, उनको लगता है कि जो गिरगिट है वो कैमेलियन है, ऐसा नहीं है। सिटिकुला, सिटिकुला शब्द हम लोग कहते हैं पैरेट को, तो ये भी गलत है पिजन, तो दिस वन। तो अब मान लीजिए हमको ऑर्निथोरिंकस नहीं याद है किसी को भी, आप लोग को तो याद है, मैं तो देख रहा हूं कि भाई आंसर आप लोग के सही हैं, लेकिन किसी बच्चे को नहीं याद है तो नीचे से काम चला लीजिए। Yes, the correct answer is 1, Ornithorhynchus is the duckbill platypus, it belongs to the Prototheria. Prototheria में वैसे तो किताबों में दो एग्जाम्पल देते हैं, लेकिन एनसीईआरटी ने शब्दों का बड़ा कम इस्तेमाल किया है, इसलिए एक ही एग्जाम्पल दिया है। एक और एग्जाम्पल लिखा जाता है एकाडिना। एकाडिना और प्लेटिपस हमने तो हमेशा जब पढ़ा तो दो एग्जाम्पल पढ़े, तीसरा नहीं पढ़ा। Yes, you all has given the correct answer. Next question number 10। 10 है which one is the wrong statement, यानी फिर से वैसी ही बात कि आपके पास 4 पॉइंट हैं, जाहिर है 3 पॉइंट सही होंगे, एक पॉइंट इसमें से गलत होगा, तो गलत वाला चूज करना है। An amphibia exoskeleton is absent, बिल्कुल सही बात है, पूरे वर्टिब्रेट्स में आप देखोगे you will see the exoskeleton, लेकिन एम्फीबिया एक ऐसी क्लास है जहां एक्सोस्केलेटन नहीं पाया जाता, इसलिए स्किन इसकी सॉफ्ट है, मॉइस्ट है एंड ग्लैंडुलर है, क्योंकि स्किन को रिस्पिरेटरी होना है, क्यूटेनियस रिस्पिरेशन करना है, इसलिए वहां पर एक्सोस्केलेटन नहीं होगा, ईश्वर ने वहां स्केल्स नहीं दिए। सर लंग फिशेस को ही डिप्नोई कहते हैं, डिप्नोई ये ग्रुप कहलाता है, that shows the name of the lung fishes. Are the fresh water lobed fin fishes, ये fresh water lobed fin fishes हैं, बिल्कुल सही बात है। They are named as a connecting link between the fishes and amphibia. लेकिन डोंट थिंक कि सर ये लंग फिशेस पानी से निकल करके सड़क पे आ जाती हैं और रिक्शा करके कहीं निकल लेती हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं करती है। सर लंग्स बनते जरूर हैं, लेकिन they are equipped to live in the marshy places, दलदल वाली जगह पर। यस, आंसर 4 आप लोग का आ रहा है, अभी देखते हैं सबने आंसर 4 ही किया है। तो दलदल वाली जगह पर ये रहते हैं।
तो इसलिए ये मत समझिएगा कि लंग फिशेज है तो फेफड़ा है तो निकल के आके पेड़ पे बैठ जाएंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। All living members of the class Cyclostoma or the ectoparasite on the some fishes or a scavenger. Yes, बिल्कुल साइक्लोस्टोमा में दो ही एग्जाम्पल दिए गए हैं, पेट्रोमाइजोन और that is हैगफिश। माइक्सेन लैम्प्रे जो नाम देते हैं वो इसी में चार नाम हैं, माइक्सेन लैम्प्रे, हैगफिश, पेट्रोमाइजोन, वो हैं दो ही। पढ़ जरूर लीजिएगा कि कौन सा कॉमन नेम है और कौन सा दिस वन। तो उसमें यही बात कही जा रही है कि इसके दो जो दोनों मेंबर हैं, एक उसमें सैंग्यूवोर है पेट्रोमाइजोन और एक जो है अनयस दूसरा वाला स्कैवेंजर है। तो ये भी सही है। Chondrichthyes include both marine and fresh fishes, सही है। विद, अरे यार इतनी छोटी सी बात लिखी है, बोनी स्केलेटन कहाँ हो सकता है, मतलब सवाल को बहुत सरल कर दिया। तो yes answer is the 4 और yes you have given the बिल्कुल correct answer. Yes, next question number 11, select the correct matching in the following pair. यानी भैया फिर वही बात कि तीन गलत हैं आपकी, अभी तक होते थे तीन सही होते थे, एक गलत होता था। इसको हिंदी में सरल भाषा में समझ लीजिए, हमारी मातृभाषा है, समझ में ज्यादा आती है, हम जैसे लोगों को ज्यादा आती है। तो सर इसलिए बोला अभी तक जो हम लोग कहते हैं ना चूज द रॉन्ग, तो जाहिर है तीन करेक्ट होते थे, एक इनकरेक्ट होता था। अब ये कह रहे हैं तीन इनकरेक्ट है, एक करेक्ट है। पोरीफेरा फाइसिलिया, तो भैया फाइसिलिया का आपको हमें बताना है फाइलम। मैं वेट कर रहा हूं, एक तो मैं फाइलम का वेट कर रहा हूं, एक ही चैट में आंसर बताइएगा। दूसरी सर इसकी सिमेट्री का भी वेट कर रहा हूं। फाइसिलिया जिसे हम लोग पोर्टुगीज मैन ऑफ वॉर कहते हैं, तो उसे मैं रोक रखा हूं। टीनोफोरा इसका एग्जाम्पल है प्लूरोब्रैकिया, बिल्कुल सही आंसर है यही। ये आप देखेंगे वहां पर दो ही एग्जाम्पल लिखे हुए हैं, दैट इज अ पहला एग्जाम्पल प्लूरोब्रैकिया ही है और वही फोटोग्राफ भी आप में बना हुआ है। एनिलिडा सिस्टोसोमा गलत है, सिस्टोसोमा कहलाता है ब्लड फ्लूक, नहीं किताब में दिया है। आप प्लेटीहेलमिन्थीज में आएंगे तो वहां दो ही एग्जाम्पल दिए हुए हैं, टीनिया एंड लीवर फ्लूक। लेकिन दो और याद रखिए, इकिनोकॉकस एक है, that is a dog tapeworm, याद रखना चाहिए भाई। अब सवाल ऐसे फंसेगा तो आप फंसोगे और नहीं फंसेगा तो आप फिर मत फंसना। ये डॉग टेपवर्म है, कुत्तों में पाया जाता है। तो अगर आप घर के बाहर जाके नॉनवेज खाते हैं तो कोई गारंटी नहीं आप क्या-क्या खाते हैं, तो इकिनोकॉकस का इन्फेक्शन होता है। तो सिस्टोसोमा तो जाहिर है ये भी गलत है। प्लेटीहेलमिन्थीज इज द वुचेरिया, फिर गलत। Sir Wuchereria belongs to the round worm, round worm कह लीजिए या फिर आप एस्केहेलमिन्थीज कह लीजिए, लेकिन प्लेटीहेलमिन्थीज नहीं कह सकते। तो सर ये भी गलत है।
पोरीफेरा का मेंबर फाइसिलिया है कि नहीं? Yes, I am waiting. Physalia Coelenterata and shows the bilateral symmetry. Sandeep Rao बिल्कुल सही है। रेडियल सिमेट्री गलत है। राम मोहन सोनी गलत आंसर बोल रहे हैं, यानी फाइलम सही बता रहे हैं, शिवाजी महाराज भी कह रहे हैं रेडियल सिमेट्री। सर यही खास बात है इसकी। सर इसकी जो फाइलम है, yes that is a Coelenterata. Coelenterata की खूबी है कि भैया उनके पास रेडियल सिमेट्री है, लेकिन ये बगावत करके बैठे हुए हैं and that shows the bilateral symmetry. इसीलिए तो मैंने पूछा था, अगर इसकी सिमेट्री रेडियल होती तो मैं पूछता ही क्यों। तो यस, ऊपर आंसर आ गया था संदीप राव का, बिल्कुल सही है, रेडियल नहीं करिएगा सर। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है, आंसर इलेवेंथ का टू होगा, यस ऊपर किया था लोगों ने। Twelfth, which one of the following statement is not correct. जब मैं सवाल पूछता हूं तो सब लोग आंसर नहीं करते हैं। आप क्वेश्चन स्क्रीन पे देखते हैं तो मैं देख रहा हूं लोग ज्यादा आंसर कर रहे हैं, लेकिन जब बीच में मैं क्वेश्चन पूछता हूं तो लोग शांत हो जाते हैं। तो ये अच्छी बात थोड़ी ना है, सारी मेहनत हम ही करेंगे, आप कुछ नहीं करोगे, कुछ तो करिए। चलिए ट्वेल्थ पे हैं, which of the following statement is not correct. यानी आप सोचिए इस बार सवाल में कैसा किया गया है, जानबूझ के मैंने कहा जरा कुछ सवाल ऐसे जरूर डालना ताकि आप जाने करेक्ट चूज करना है, रॉन्ग चूज करना है, इनकरेक्ट चूज करना है, नॉट करेक्ट चूज करना है, नॉट इनकरेक्ट चूज करना है, नॉट करेक्ट चूज करना है। नॉट करेक्ट का मतलब गलत, जो गलत है यानी तीन सही होंगे। एम्फीबियंस आर ओविपेरस, ये तो सही लग रहा है बिल्कुल। Reptiles are warm blooded, sir यही गलती लग रही है। रेप्टाइल जो होते हैं वो कोल्ड ब्लडेड होते हैं। जो वार्म ब्लडेड की बात करिएगा, वार्म ब्लडेड जिनके शरीर का जो तापमान एकदम फिक्स रहता है, इसमें हमारे पास, आपके पास दो लोग हैं, एक बर्ड है और एक मैमल है। नहीं तो फिशेस, एम्फीबिया, रेप्टाइल तीनों के तीनों कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स हैं, जिन्हें हम लोग पाइकिलोथर्म कहते हैं, होम्योथर्म नहीं कहना चाहिए, दैट्स ए पाइकिलोथर्म। तो आप ढूंढ क्या रहे थे, दैट इज अ नॉट करेक्ट, तो नॉट करेक्ट तो सेकंड है, यस बिल्कुल सही है, आप सभी लोग सेकंड ही आंसर कर रहे हैं, राइट, बिल्कुल बिल्कुल सही है। लेकिन सर थर्ड एंड फोर्थ भी तो पढ़ लें। Birds has a pneumatic bone, बिल्कुल सही है, इनकी हड्डियों में एयर कैविटीज पाई जाती, एयर पाया जाता है, ये इनका फ्लाइट का एडॉप्टेशन है, हड्डियां हल्की हो जाती हैं, तोड़ने में मदद मिलती है। भाई चिड़िया को क्या करना है, हवा में उड़ना है, तो उसने बहुत सारे एडॉप्टेशन कर रखे हैं फ्लाइट के लिए, उनमें से एक ये भी है, सही है। The most unique mammalian characteristic is the presence of mammary gland. भैया हमारा नाम ही इसलिए रखा गया मैमरी ग्लैंड की वजह से मैमेलिया। हिंदी में और समझ में आता है स्तनधारी, स्तन यानी मैमरी ग्लैंड, स्तन को धारण करने वाले, इसलिए हम कहलाते हैं स्तनधारी। बिल्कुल यस, ट्वेल्थ का सेकेंड आंसर।
Next question number 13, animal belonging to the phylum Chordata shows. जो एनिमल हैं कॉर्डेटा को बिलोंग करते हैं वो शोज क्या शो करते हैं? Bilateral symmetry, triploblastic and coelom. भाई बिल्कुल सही है सर, बाइलेटरल सिमेट्री भी सही है, ट्रिप्लोब्लास्टिक भी सही है, सीलोम भी सही है। तो पहला ऑप्शन ठीक लग रहा है, आगे पढ़ लें, पता नहीं उसका कुछ और अच्छा दिया हो। Organ system of body of organisation बिल्कुल सही है। एस्केलमेंथीज यानी निमेटोडा, एस्केलमेंथीज राउंड वर्म, यहां से लेकर आगे के जितने भी फाइलम हैं सब में ऑर्गन सिस्टम है। और यस क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम है, रास्ते में बीच बीच में ओपन मिले हैं, लेकिन Annelida was the first phylum जहां से क्लोज सर्कुलेशन की बात हुई थी। कॉर्डेटा में तो सिर्फ क्लोज ही क्लोज है, तो आंसर इज द फोर्थ, यानी जितने फीचर्स, यस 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 बिल्कुल सही है, 13 का 4, yes right. Next question number 14, in some animal groups the body is found divided into compartment with at least some organs or your organ repeated. This characteristic feature is named as. कुछ ऐसे एनिमल का ग्रुप है जिसमें शरीर कई सारे हिस्सों में बटेगा और कई सारे हिस्सों में बटेगा, लेकिन इस प्रकार से बटेगा कि कुछ ऑर्गन या ऑर्गन जो सिस्टम है वो रिपीट होते हैं। सर ये वाला जो फिनोमेना है, ये जो पॉइंट है, it shows the feature of Annelida. ये एनालिडा का फीचर है और जहां का बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एकदम दिमाग में घुसेड़ लीजिए इसको, and that is known as metamerism. यहां के जो सेगमेंट्स पाए जा रहे हैं, जिनको ये कंपार्टमेंट या सेगमेंट की बात कर रहे हैं, this and this is known as an metamers, metamers या मेटामेरिक सेगमेंटेशंस कहते हैं, दिस वन। अब आप कहोगे सर ये बात कैसे कह ले जाते हो, repetition of the certain organ, yes बिल्कुल सही है, सेकेंड ऑप्शन ही सही है। तो सर ये कैसे कह रहे हो repetition of the certain organs, तो रिपीटिशन ऑफ सर्टेन ऑर्गन जानने के लिए लुक द स्पर्मेथिकी, spermathecae that is present in the sixth, ऐसे पांचवा छठा, छठा सातवां, सातवां आठवां, पसंद नहीं आएगा आपको ये बात, लेकिन सर अगर आप स्पर्मेथिकी जाने कि एक एक जोड़ी स्पर्मेथिकी वो इंटर जो सिल-, सिलोसेप्टा होता है उनके बीच में पार्टीशन सर उनसे लटकी रहती है। सेगमेंट चूज करना होगा कभी तो 6 7 8 और 9 चूज करेगा। सिलोसेप्टा चूज करना होगा तो 5 oblique 6, 6 oblique 7 and so on. तो ये कहलाता है मेटामेरिक सेगमेंटेशन। हमारा सवाल आपसे यहां पर एक है, ध्यान से सुनिएगा।
सर ध्यान से सुनिएगा कि यहाँ भैया हालचाल ना पूछो भाई, मोहम्मद नफ-, नफीस हाल फोन करके पूछ लेना, चैट में मैं देख रहा हूं प्लीज। तो सर यहाँ पे हम ये कहने जा रहे हैं कि एनलीडा में हम लोग कह रहे हैं मेटामेरिक सेगमेंटेशन है, तो हमारे पास कोई ऐसा एनलीडा का मेंबर आप पढ़ते हो जहां पर फॉल्स सेगमेंटेशन पाया जाता हो, स्यूडो मेटामेरिज्म पाया जाता हो, कोई ऐसा एग्जाम्पल जो आप पढ़ते हो, जो नहीं पढ़ते वो मत बताइएगा, जो आप पढ़ते हो और उसमें स्यूडो मेटामेरिक सेगमेंटेशन पाया जाता हो। मैं वेट करूंगा आपके इस क्वेश्चन के आंसर का। Next question number 15, which one of the following statement is incorrect? कौन सा स्टेटमेंट इसमें से गलत है? फिर से देखिए उसी तरह का सवाल है, तीन स्टेटमेंट सही हैं, एक स्टेटमेंट गलत है। Mesoglea is present between ectoderm and endoderm of Obelia, बिल्कुल सही है, ये सिलेंट्रेटा का फीचर है, सिलेंट्रेटा का फीचर है। Radial symmetry is found in the Asterias, बिल्कुल ये भी सही है क्योंकि ये स्टार फिश का फीचर है। फेशियोला इज ऑफ स्यूडोसिलोमेट, तो पहले फेशियोला तय कर लीजिए। फेशियोला यस हिपैटिका जिसे आप लिवर फ्लूक कहते हो, it belong to the Platyhelminthes, और प्लेटीहेलमिन्थीज में स्यूडोसिलोम नहीं होता, pseudocoelom is a feature of only Nematoda Aschelminthes. Taenia कहां से कह रहे हैं आप? अच्छा, होस्टस कुछ और स्यूडोसील कहना चाहते हो। Sir Taenia is a triploblastic animal, Taenia triploblastic है सर, ये सही है। तो आपको ये गलत लग रहा है कि ये दिस वन, तो answer should be the third, third is the answer. भाई ये आंसर नहीं है, तो मैं बता रहा था सही है, क्योंकि जो फेशियोला है वो एसिलोमेट है, this Fasciola is a acoelomate animal. तो answer should be the third, 15 का थर्ड है। मैं वेट कर रहा था आपके आंसर का, आंसर आया, किसी ने टीनिया कहा अगर तो गलत कहा। मैं आपसे पूछ रहा था कि एनलीडा में कौन सा ऐसा मेंबर है जिसमें फॉल्स सेगमेंटेशन पाया जाता है, and answer is the leech. Leech shows not the metameric segmentation. इससे जब भी कभी आपसे मेटामेरिक सेगमेंटेशन का एग्जाम्पल देने को कहा जाए तो एनलीडा करिएगा, लेकिन अगर एग्जाम्पल में किसी एज ए एनिमल का नाम, यस बिल्कुल सही है कि सर लीच रणधीर यादव ने आंसर किया है, तो अगर कहीं भी आपको एक एनिमल चूज करना हो तो सेलेक्ट द आंसर अर्थवॉर्म। ध्यान रखिएगा, अर्थवॉर्म अक्सर आप किताबों में देखेंगे जहां मेटामेरिक समझाया गया वहां एनलीडा नहीं लिखते हैं, वो लिखते हैं अर्थवॉर्म। खैर अच्छा ये नेक्स्ट क्वेश्चन पे 16 number, which one of the following statement is incorrect. फिर से वैसा ही सवाल, कौन सा गलत। एक्चुअली क्या है ना, ये animal kingdom में बहुत सारे स्टेटमेंट्स थे, तो मैंने सोचा ज्यादा से ज्यादा स्टेटमेंट को कवर किया जाए, तो उसके लिए मुझे यही तरीका समझ में आया, क्योंकि मैं एक पॉइंट लिखता तो उससे एक ही सवाल हो पाता। करेक्ट इनकरेक्ट में हमारे पास चार स्टेटमेंट आ जाते हैं, तो हमारी डाइवर्सिटी भी क्वेश्चन की बढ़ गई है और कवरेज भी ज्यादा हो गई। In cockroach and prawn excretion of the waste material occurs through the Malpighian tubule, पहला है। दूसरा, in ctenophore locomotion is by the comb plate, बिल्कुल सही है, कॉम्प्लेट इनका बड़ा इंपॉर्टेंट फीचर है और इसी से ये लोकोमोशन करते हैं, बड़ा कैरेक्टरिस्टिक फीचर है। संख्या भी इनकी फिक्स होती है, कभी आप किताब में गिनिएगा, जो प्लेट नुमा बना हुआ है वो संख्या 8 बना हुआ है, बिल्कुल। Sir in Fasciola flame cells take part in the excretion, ये भी सही लग रहा है क्योंकि फैशियोला जो है that belong to the yes Platyhelminthes, और प्लेटीहेलमिन्थीज में ही फ्लेम सेल्स पाई जाती हैं। अर्थवॉर्म और हर्माफ्रोडाइट, हर्माफ्रोडाइट का मतलब होता है मेल फीमेल दोनों एक ही ऑर्गेनिज्म में हैं, and egg cross fertilization takes place among them. बिल्कुल कि सर इनमें जो मैच्योरिटी है ना, सेक्सुअल मैच्योरिटी अलग-अलग टाइम पर होती है, तो ये भी सही है। तो पहला ही गलत लग रहा है। यस, आंसर फर्स्ट आप लोग ने बिल्कुल सही किया, लेकिन अब सोचने वाली बात यह है कि इसमें गलत क्या है। तीन तो हमने सही कर लिया, मैं आंसर भी यही कर दे रहा हूं कि भाई यही है, आपको बताना ये है कि इसमें गलत क्या है। भाई हमने तीन तो सही कर लिए, इसलिए मैंने कहा कि पहला आंसर यस बिल्कुल सही है। दस प्रॉन की बात कर रहे हैं, दिस प्रॉन के पास मैल्पीघियन ट्यूब्यूल नहीं होती है, इसका ध्यान रखिएगा। प्रॉन बिलोंग टू क्रस्टेशिया, ये क्रस्टेशिया का मेंबर है, और जो मैल्पीघियन ट्यूब्यूल है, बिल्कुल Sandeep Rao your answer is exactly correct कि सर क्रस्टेशिया का मेंबर है और Malpighian tubule is not a feature of the Crustacea, ध्यान रखिए। एंटीनरी ग्लैंड्स हैं वहां पर। Next question number 17, Urochordata and Cephalochordata refer to as. भाई यूरोकॉर्टा और सिफेलोकॉर्टा को हम लोग कॉमनली क्या कहते हैं? बहुत आसान सा सवाल है sir, that is a protochordate. इस पे वक्त नहीं ले रहे हैं हम आपका, क्योंकि बहुत आसान है, हमारे ख्याल से आधी आधी चार लाइनें लिखी हुई हैं। यूरोकॉर्डेट उन्हें कहते हैं जहां नोटोकॉर्ड जो होता है, this one present only in the tail, notochord present only in tail, लेकिन tail of what? Tail of embryo, tadpole larva होता है इनके पास इनमें। और यहां पर हम लोग कहते हैं notochord persist All along life, all along life, yes this one. एक यहां पर हमारा सवाल है आपसे, एक एग्जाम्पल हमें याद आ रहा है एंड दैट इज हार्डमानिया। किताब में नहीं लिखा इसलिए पूछ रहा हूं, आपको बताना है this Herdmania belongs to which, it is a urochordate या सिफेलोकॉर्डेट। बुरा मत मानिएगा, लेकिन आपको ये जानना चाहिए क्योंकि एग्जाम्पल जो देना चाहिए था वो दिया नहीं है उन्होंने। जो example Herdmania is a very important example, वो एनसीईआरटी में होना चाहिए, लेकिन इन लोगों ने क्या किया, उस जगह से हार्डमानिया एग्जाम्पल हटा दिया। तो आपको यही बताना है कि हार्डमानिया कहां पर है, यूरोकॉर्डेट में या सिफेलोकॉर्डेट में। आंसर आप सबने थर्ड किया है, मैं वेट करूंगा इसके आंसर का, तब तक अगले सवाल पे आ जाइए। Body cavity is a cavity present between the body wall and the gut wall. Yes, in the some animal the body cavities are not lined by the mesoderm and these animals are known as. Yes, urochordate बिल्कुल सही है, रणधीर यादव का आंसर। मैं पहले उनका क्लियर कर दूं। यूरोकॉर्डेट, यूरोकॉर्डेट में आपकी किताब में देखेगा लिखा होगा एसिडिया, डोलियोलम, साल्पा, तीन एग्जाम्पल लिखे हैं, एक की फोटो भी बनी हुई है, एसिडिया, डोलियोलम एंड साल्पा, फोटो बनी हुई है उसकी। लेकिन sir yes that belong to the Herdmania, belong to this Urochordata, क्योंकि एडल्ट जब ये बनते हैं तो इसके ऊपर जो है एक कवरिंग आनी शुरू होती है, एक कवरिंग कर लेते हैं, इसीलिए सर यूरोकॉर्डेट्स का नाम ट्यूनिकेटा भी रखा जाता है। ट्यूनिकेटा, ट्यूनिसिन, ट्यूनिसिन नाम का एक सब्सटेंस है, उसकी एक पूरी शीट सी बन जाती है। यस, अब कई लोगों ने आंसर किया सर पायरोसोमा नहीं करना है, हम सिर्फ एक ही सवाल पूछ रहे थे कि हार्डमानिया कहां पर पाया जाता है, तो यूरोकॉर्टा हो या ट्यूनिकेटा हो, आपका आंसर बिल्कुल सही था। चलिए नेक्स्ट हम सवाल पढ़ रहे थे कि बॉडी कैविटी कैसे कैविटी जो बॉडी वॉल और गट वॉल के बीच में पाई जाती है। कुछ जानवर ऐसे हैं जिसमें body cavities are not lined by mesoderm and such animals are known as. जहां बॉडी कैविटी तो है but that is not lined by mesoderm. Line का मतलब अंदर बाहर दोनों तरफ से होना चाहिए। तो जैसे एसिलोमेट है, यहां तो भाई बॉडी कैविटी है ही नहीं ना, तो ये तो हो ही नहीं सकता। दूसरा स्यूडोसिलोमेट कह रहे हैं सर, यही आंसर होना भी चाहिए दिस वन, क्योंकि बॉडी कैविटी है वो फॉल्स बॉडी कैविटी। कभी आप इसका डायग्राम देखिएगा तो ये एलिमेंट्री कैनाल बनी है, मैं पेन से आपको दिखा दूं, अदरवाइज आपके पास तो डायग्राम होगा ही होगा, इसमें कोई संदेह नहीं है। यस, दो मिनट थोड़ा दे दीजिएगा तो शायद मैं अपनी बात कह ले जाऊं। तो ये हो गई हमारी body wall. Sir red pen तो दिख नहीं रहा होगा आपको। ये हो गई बॉडी वॉल, ये हो गया मेसोडर्म, ये हो गया एंडोडर्म। तो हमारे पास ये रही कैविटी, लेकिन ये फॉल्स कैविटी है, इसको हम लोग स्यूडोसील कहते हैं, स्यूडोसील, दिस वन। दूसरी एक और बात है, वो भी जान लें, शायद काम आ जाए आपके। जो फॉल्स सिलोम है that is derive from the blastocoel. Embryonic development में ब्लास्टुला स्टेज में कैविटी बनती है, उसे हम लोग कहते हैं ब्लास्टोसील। सर वो बाद में डीजनरेट कर जाती है और उसका स्थान एक ऑर्केंट्रॉन नाम का टर्म लेता है, जो आगे चल के एलिमेंट्री कैनाल बनाता है। लेकिन इनमें ये ब्लास्टोसील बची रह जाती है और यही इस फॉर्म में डेवलप होती है। इस पॉइंट की आवश्यकता नहीं थी, मैंने जानबूझ के आपको बोला ताकि वो फॉल्स लगे। हमारे यहाँ हमने बताया सिलोमिक कैविटी इधर by the splitting of mesoderm या गट वॉल से बनता है। सर यस, सिलोम वाली बात ही नहीं हो सकती क्योंकि नॉट लाइन बाय मेसोडर्म लिखा है और हीमोसिलोमेट हो नहीं सकता। तो यस, 18 का सेकंड बिल्कुल सही है, लेकिन इसका आंसर बहुत कम लोगों ने किया है, तो प्लीज थोड़ा सा अटेंटिव बनिए और क्वेश्चन का आंसर करिए। Next question number 19, nephridia help in the excretion and osmoregulation in. तो नेफ्रिडिया शब्द बड़ा इंपॉर्टेंट है और बहुत आसान है। It belongs to the phylum Annelida. Annelida में ये नेफ्रिडिया पाया जाता है। तो सर नेरिस एनलिडा का मेंबर है, फेरेटिमा भी एनलिडा का मेंबर है और हेरिडोनेरिया भी मेंबर है। तो answer should be the fourth. सवाल में कोई दम नहीं थी। Yes, answer is the fourth. Next question number 20, which of the following is a gregarious habit? Yes, gregarious का मतलब होता है yes that lives in the groups, ये समूह में रहते हैं, groups but no social life. इनके बीच में कोई सोशल लाइफ नहीं होती, झुंड कहते हैं उनको। जैसे भैंस जब चलती ना सड़क पे तो झुंड के फॉर्म में चलती है, वो ग्रिगेरियस फॉर्म में चलती, होती नहीं ग्रिगेरियस। मतलब अगर आपने देखा होगा तो धक्का देती हुई गिराती हुई चलती हैं, लेकिन हम और आप जब सड़क पे चलते हैं तो सामान्यतः धक्का देते हुए नहीं चलते हैं। अब कोई किसी को ठोकर मार दे तो अनजाने में लग जाता है, जानबूझ के नहीं कोई चढ़ा देता है। Yes, that's a social life. इसी को सोशल लाइफ कहते हैं, जहां सेक्रीफाइस है, हम दूसरों के लिए कुछ काम करते हैं। तो जहां आपके पास सोशल लाइफ होती है और वो ग्रुप में रहते हैं, जहां सोशल लाइफ प्रेजेंट हो और ग्रुप दिखाई दे तो उस ग्रुप को हम लोग नाम देते हैं कॉलोनी।
तो जहाँ ऐसा दिखाई देगा उसे हम कॉलोनियल कहेंगे। तो आपने पूछा है कौन सा ग्रिगेरियस इसमें पेस्ट है, तो यस आंसर यस 20 का 2 बिल्कुल सही है, लोकस्टा। इसकी जो सॉलिटरी फॉर्म होती है, एंड यस मुझे उम्मीद है कि आपको जरूर पता है, तभी आप आंसर कर पाए ग्रॉसोपर। सवाल अब मेरा दूसरा है, आंसर तो आ गया सर। ये Laccifer, Laccifer belongs to which phylum? Laccifer किस फाइलम से बिलोंग करता है ये आपको बताना है, और उससे क्या बेनिफिट होता है, यानी उसका कोई कॉमर्शियल प्रोडक्शन है या नहीं। मैं आगे मैं बता देता हूं। किंग क्रैब हम लोग लिमुलस को कहते हैं, लिमुलस, और ये पॉपुलर है लिविंग फॉसिल के नाम पे, लिविंग फॉसिल के नाम पे। And yes that belong to the phylum Arthropoda. अब सवाल हम फिर रिपीट कर रहे हैं, yes that is Laccifer belongs to which phylum and is any commercial benefit, क्या उससे कोई कुछ कॉमर्शियल फायदा है या नहीं, तो वो आप बताएँ। चलिए हम वेट करेंगे, आंसर आने लगा, बिल्कुल दैट इज आर्थ्रोपोडा आया, कॉस्मेटिक्स, बिल्कुल सही है आंसर। यस, जो इसको हम लोग नाम देते हैं लाख इंसेक्ट, इनसे हमको लाख प्राप्त होता है, लाख। यस, फाइलम इज आर्थ्रोपोडा। आप देखें तो आर्थ्रोपोडा के एग्जाम्पल में दिया हुआ है। और यस, लाख का इस्तेमाल हम कॉस्मेटिक्स में ही कर रहे हैं, तो इसलिए आंसर सही है। तो लेसिफर से हमको लाख प्राप्त होता है, बिल्कुल सही आंसर है। यस, शिवाजी महाराज का भी सही है, राममोहन सोनी है, संदीप राव हैं। तो यस, शीलैक, रिफाइंड लैक को हम शीलैक कहते हैं। जब इसी लाख को हम रिफाइन कर देते हैं तो उसे शील, बहुत आगे मत बढ़वाइए हमसे, वो शीलैक कहलाता है। चलिए question number 21, which of the following statement is a not correct. फिर देखिए उसी तरह का आया कि सही नहीं है, यानी तीन सही होंगे एक गलत होगा। एनिमल विदाउट सीलोम और the body cavity is called the pseudocoelom. भैया गलत है, जो विदाउट सीलोम है या बॉडी कैविटी है उन्हें सीडोसील ना कह करके उन्हें हम एसिलोमेट कहते हैं। और एसिलोमेट का एग्जाम्पल एस्केलमेंथीज नहीं है बल्कि प्लेटीहेलमिन्थीज है। तो ये तो गलत लग रहा है, लेकिन देखिए हो सकता है एक दो और गलत हो आपके पास। The body cavity which is lined by mesoderm is called as true coelom. भैया ये तो सही लग रहा है, बिल्कुल यही बात कही जा रही। Cephalization, that's a differentiation of head begins in the flatworm, ये भी सही है। पहली बार सिफेलाइजेशन की प्रक्रिया जो है वो प्लेटीहेलमिन्थीज से ही शुरू हुई।
Taenia absorb nutrient from the host directly through their body surface, बिल्कुल, तो ये आपके आंत में, छोटी आंत में पाए जाते हैं और जनरल बॉडी सरफेस से फूड का एब्जॉर्ब करते हैं, पचा पचाया भोजन एब्जॉर्ब करते हैं। वो कहते हैं ना कि जब अल्लाह दे खाने को तो काहे जाए कमाने को, तो सोचते हैं जब छोटी आंत में है, पचा पचाया भोजन है, तो हम क्यों मुंह से लें और दुनिया में मेहनत करें, दद्दा पचा तो रहे हैं, तो उसी को वो एब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो yes, answer is the one, हमें इनकरेक्ट चूज करना था। यस, सभी का आंसर सही है। Next question number 22, the following features belongs to which of the following phylum, यानी चार फीचर्स दिए गए हैं, बताना है कि सर ये किस फाइलम का बात कह रहे हैं। एक ट्रिप्लोब्लास्टिक, बाइलेटरल सिमेट्री, यूसिलोमेट, यूट्रिलोमेट का मतलब सच्चा वाला सिलोमेट, एसिलोमेट जहां सिलोम ना हो, स्यूडोसिलोमेट फर्जी सिलोम, और सिलोमेट लिखा हो या यूसिलोमेट लिखा हो, दोनों का मतलब एक ही है, ट्रू सिलोम। अब वो आगे चल के साइजो या एंटरो जो किताब में नहीं है। मेटा, अरे ये पॉइंट तो दे देने से आपको बिल्कुल खुली छूट दे दी कि आप एक ही फाइलम में जाके खड़े हो जाओ, and that is a phylum is Annelida. Yes, answer is the fourth. कहीं कोई गुंजाइश, अरे भाई शिवाजी महाराज वन, लक्ष्मण गुप्ता वन, कैसे भैया मोलस्का में कहां पढ़ लिया आप लोगों ने भाई? हमने तो नहीं कहीं पढ़ा कि मोलस्का में मेटामेरिक सेगमेंटेशन है। माना ट्रिप्लोब्लास्टिक है, मोलस्का में तो आगे चल के हम लोग कहीं कह देते हैं एसिमेट्रिकल हो जाता है, यूसिलेमेट है। तो please correct your answer, answer is the fourth Annelida. Metamerism ध्यान रखिएगा, अगर मेटामेरिज्म लिख दिया तो कोई टाल नहीं पाएगा, आपको हिला नहीं सकता एनालिडा से। ऐसे ही बिल्कुल पॉइंट है, अगर हमने स्यूडोसील लिख दिया तो सर हर हालत में आपको एसके हेलमेंथीज में ही जाना है। एसके हेलमेंथीज कह दें, नीमेटोडा कह दें, सर राउंड वर्म कह दें, जो कहला लीजिए, लेकिन रहोगे आप इसी में। ये सब बिल्कुल एकदम पुख्ता पॉइंट हैं। Yes, question number 23, which one of the following possess the heterodont dentition? कौन है ऐसा जिसके पास हेट्रोडोंट है, यानी एक से ज्यादा। हम ये नहीं कह रहे हैं इंसाइजर, कैनाइन, प्रीमोलर, मोलर सबके पास हो, एक से ज्यादा, more than one type, more than one type, लेकिन किस आधार पे? Shape and size, shape and size, जाहिर है फंक्शन भी हो जाएगा। तो इसमें जानते हैं हम लोग नॉर्मली पढ़ते हैं कि sir heterodont condition is a feature of mammals, तो शायद यहां फंस जाएंगे आप क्योंकि टर्टल और फ्रॉग तो हो नहीं सकते, बचा वेल और मैन। तो आपको तय करना है, अरे आप लोगों ने आंसर पहले ही बता दिया, क्या वेल नहीं लग, वेल नहीं लग रहा आपको?
नहीं लगना चाहिए। आंसर आपका बिल्कुल सही है, इसलिए नहीं कि आपके एनसीईआरटी में मैन की फिजियोलॉजी में हेट्रोडोंट लिखा है, इसलिए कि व्हेल हैज बलीन प्लेट, इसमें बलीन प्लेट्स होती हैं और उसमें दांतों की संख्या जो उभार हैं बिल्कुल इस तरह से होते हैं जैसे कंघा नहीं देखा है आपने, कॉम्प्लेट मत कह दीजिएगा, यस ऐसे इस तरह से दांत, सैकड़ों दांत होते हैं और इन दांतों का इस्तेमाल वो सर उसको साफ करने में लगाता, फिल्टर करने में लगाता है, इसलिए कई लोग वेल को फिल्टर फीडर भी कहते हैं। तो कोई कंफ्यूजन मत रखिएगा वेल के साथ। Question number 24, the undifferentiated layer present between the ectoderm and the endoderm of Coelenterata. तो सिलेंट्रेटा जो एक्टोडर्म एंड डिप्लोब्लास्टिक है, दिस डिप्लोब्लास्टिक, इनके पास बीच में जो लेयर पाई जाती है it's name is the mesoglea. यहां पर यही सवाल हमसे पूछते और स्पॉन्जेस में पूछ लेते, तो मैं प्रेफर करता स्पॉन्जेस में कहना मीजोहाइल, ये ध्यान रखिएगा। हालांकि बहुत लोग मीजोहाइल और मीजोग्लिया को सब आपस में घुसेड़े बैठे, लेकिन टेक्निकली जो है डिप्लोब्लास्टिक शब्द जब लिख देते हैं एक्टो और एंडो तो सिलेंट्रेटा ही कहना चाहिए डिप्लोब्लास्टिक के बीच में, क्योंकि पोरीफेरा में नहीं है। लेकिन अगर हम यही बात कहते हैं कि sir in the sponges on undifferentiated non embryonic layer present in the sponges, तो हमें प्रेफर करना होता मीजोहाइल। ये मीजोडर्मल ऑरिजिन के नहीं है, मीजो शब्द सिर्फ इसलिए आया है कि बीच में है। तो yes answer is this one, mesoglea. Next question number 25, select the wrong statement. आज आप पक गए होंगे इस बात से कि select the correct, select the non correct, incorrect. तो सर पर्पस सिर्फ यही था कि कवरेज थोड़ा ज्यादा हो जाए, हम ज्यादा से ज्यादा चैप्टर के पॉइंट को आप तक पहुंचा पाएं और हम उसके साथ इंटरेक्ट कर सकें। यस, आंसर किया रणधीर ने फ्रॉम एंडो ओनली मीजोएलर, बिल्कुल सही भाई, हम जो सवाल पूछा जाए वही बताओ, छेड़ो नहीं, क्योंकि अगर आप छेड़ोगे तो टॉपिक से हम हटने लगेंगे कि कहां पे क्या बना रहा है। Select the wrong statement. In the flat worm specialised cell called flame cells, osmoregulation excretion, सही है भाई, फ्लैट वर्म यानी प्लेटीहेलमिन्थीस सही लग रहा है कि नहीं? बिल्कुल सही। प्लेटीहेलमिन्थीस में ही फ्लेम सेल्स पाई जाती हैं। एस्केलमिन्थीस की अगर हम बात करते हैं इसी के आगे, तो वहां पर यस इसमें पाई जाती हैं रीनेट सेल।
रीनेट सेल। एनिलिडा की बात करते हैं हम तो वहां पाई जाती हैं नेफ्रीडिया, नेफ्रीडिया, तो ये बात सही है। फिर flat worms are mostly endoparasite found in the animals including the human being. अब फ्लैट वर्म के नाम पे आपके पास दो ही एग्जाम्पल दिए हुए हैं, दो ही एग्जाम्पल दिए हुए हैं, एक टीनिया एग्जाम्पल दिया हुआ है और एक लिवर फ्लूक यानी फेशियोला, और दोनों के दोनों एंडोपैरासाइट हैं, तो मैं तो समझ रहा हूं ये भी सही है। The round worms are diploblastic, sir फंसा दिया आपने, राउंड वर्म डिप्लोब्लास्टिक कहाँ है? राउंड वर्म एस्केलमेंथीज, यस आप लोग ने सही आंसर शायद पहचान लिया, ये सर डिप्लोब्लास्टिक नहीं है, दीज आर द ट्रिप्लोब्लास्टिक। तो सर आंसर तो आ गया, हम यहीं आगे पढ़े भी ना तो भी चल जाएगा। और सही है, बायलेटरल सिमेट्री है, वर्मी फॉर्म है, वर्म की तरह होते हैं, सेगमेंटेड, ये गलत है। सर स्यूडोसिलोमेट ये सही था। असिनसाइटल, यस ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, शायद अभी तक 20 सवालों में नहीं आई। A syncytial epidermis is a feature of Aschelminthes, याद रखिएगा बहुत पॉपुलर सवाल है। Syncytial epidermis is a feature of Aschelminthes, round worm या निमेटोडा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26, सभी का आंसर आप लोग का सही तो है। Read the following statement and select the wrong option, गलत फिर चूज करना है। Radial symmetry is found in the vertebrate, भैया वर्टिब्रेट में बाइलेटरल सिमेट्री पाई जाती, कब तक सिखाया जाएगा, तो आप पहले ही गलत हमें पढ़ा रहे हो। दूसरा है symmetry means the arrangement of correspondence of the body parts into the geometrical design, बिल्कुल सही बात है, सिमेट्री बताती है कि एक ऑर्गन का दूसरे ऑर्गन के साथ क्या रिलेशन है, तो भैया ठीक लग रहा है ये। Animals like Annelida, Arthropoda, Chordata exhibit the bilateral symmetry, ये तो हमने आपसे कहा ही पहले कि प्लेटीहेलमिन्थीस के बाद हम आगे सब लोग बायलेटरल सिमेट्री में हैं, खाली एक फाइलम है आपका इकानोडर्मेटा जो बदल जाता है डेवलपमेंट के दौरान, वो रेडियल सिमेट्री शो करता है। देखिए आंसर आने लगा। सो चौथा है स्टार फिश द स्पाइनी बॉडी, बिल्कुल सही है। स्टार फिश जिस फाइलम के अंदर आता है उसका नाम है इकाइनोडर्मेटा। इकाइनो का मतलब होता है कांटा, स्पाइनी, और डर्मा का मतलब तो आप जानते हैं, तो यानी इनके पास छोटे-छोटे कांटे होते हैं, इनके शरीर को आप देखोगे तो ऐसे ऐसे स्पाइनी बॉडी है दिस, तो ये भी सही है। तो आंसर तो हमें गलत चूज करना था। यस 26 का 1 बिल्कुल सही आंसर है सभी का। नेक्स्ट 27, द पॉइजनस स्नेक इज, जहरीला सांप क्या है? अगर आप देखें आपकी किताब में सिर्फ तीन ही एग्जाम्पल दिए गए होंगे जहरीले सांप के लिए। एक करैत दिया होगा शायद, मुझे जहां तक ध्यान है, दूसरा वाइपर दिया होगा और तीसरा नाजा दिया होगा। तीन ही हैं। नाजा बोले तो कोबरा, करैत और वाइपरा। वाइपरा को वाइपर भी कहते हैं। हमारा सवाल अब यहाँ पर है, करैत का नाम बताना है आपको, किताब से देख के मत बताना भैया। करैत का नाम बताइए क्या होता है। जैसे हम इसको कह रहे हैं ना, कोबरा या नाजा का नाम दे रहे हैं, वाइपरा को वाइपर दे रहे हैं, तो इसका नाम हमें चाहिए। खैर पॉइजनस स्नेक कौन सा है, तो आंसर करैत आ गया। रैट स्नेक जिस आपके गांव में खेतों में अक्सर पाया जाता है, गेहूं की जब कटाई होती है तो चूहा खाता है वो। पाइथन कभी भी पॉइजनस नहीं होता है, वो खाने को निगल लेता है और उसको तोड़ देता है, लपेट करके उसको हड्डियों को तोड़ देता है। तो यस, ट्री स्नेक तो बिल्कुल नहीं है, तो 27 का 1 आंसर होना चाहिए। यस यस यस, बिल्कुल I got the answer. Sandeep Rao, Randhir Yadav, दोनों लोगों ने बिल्कुल आंसर सही किया। जब मैं सवाल पूछता हूं तो बहुत सारे लोग एकदम शांत हो जाते हैं, गलत बात है। इसका मतलब या तो आपको नहीं आता है या आप सर्च कर रहे हैं। तुरंत आंसर किया करिए, जैसे आप क्वेश्चंस के आंसर करते हैं। जब बीच में मैं क्लिक सिर्फ इसीलिए करता हूं सवालों को लेकर कि आप इंटरेक्टिव बने। बंगारस, करैत, करैत को हम लोग बंगारस कहते हैं। हमने ये देखा है बंगारस, अगर बंगारस लिख के क्वेश्चन पूछ लो तो बहुत सारे बच्चे ऐसे निकल आते हैं जो जान ही नहीं पाते ये सांप है। इसे try to remember the names that is given in the example of the different classes as well as phylum. कोशिश जरूर करिएगा सर, हो जाएगा यार। Next question number 28, when the body of an animal can be divided into two equal left and right half by one plane. अरे बता क्यों नहीं रहे हो यार, equal divided into equal left and right, ये सजाइटल प्लेन की बात कर रहे हैं, शर्मा रहे हैं क्वेश्चन में बताने में। पूछ रहे हैं कि सर अगर कोई आपके पास एक प्लेन है, एक प्लेन से बॉडी को दो हिस्सों में बांट सके लेफ्ट एंड राइट, तो उसे क्या कहते हैं? तो रेडियल तो कह नहीं सकते, बाई रेडियल हो नहीं सकता, ये मैंने आपको पहले ही बताया। यस, आंसर द फर्स्ट, पहला आंसर है that's a bilateral symmetry. Next, what is false about the close circulatory system? जो क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम होता है इसके सबसे इंपॉर्टेंट फीचर क्या होता है? अगर एक शब्द में बताना हो कि क्लोज्ड सर्कुलेशन का ऐसा फीचर बताइए जो ओपन में हो ही नहीं सकता, is most characterized by presence of capillaries. Blood capillaries पाई जाती हैं, ये इनका सबसे इंपॉर्टेंट फीचर होता है। यही बात कैपिलरीज के स्थान पर अन्य जगह पर आप देखोगे तो you will get the sinuses.
अब इसका फायदा क्या होता है? क्लोज सर्कुलेशन में हम ब्लड के अमाउंट को रेगुलेट कर सकते हैं क्योंकि वो ट्यूब में है, तो कभी डायलेट और कभी रिलैक्स कर सकते हैं या कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं। तो we can regulate the amount of the blood in the particular organ, यानी फ्लो को हम रेगुलेट कर सकते हैं। तो कह रहे हैं फॉल्स बताइए। तो blood pressure is high and regular, सही है बात ये। Amount of blood is limited भी है, ये भी सही लग रहा है दिस। फिर blood circulate through the artery, veins and capillaries, देखिए लिखा ना इन्होंने कैपिलरीज। जो ओपन टाइप का सर्कुलेशन है वहाँ भी you will get the aorta, वहाँ भी एओर्टा मिलता है। Yes, blood pressure is low and irregular, बिल्कुल सही बात है, यही गलत है। आंसर किसी ने कर दिया था पहले, संदीप राव, राम मिलन सोन, दीपिका सरवन थर्ड आंसर। हड़बड़ी में आप करते हो आंसर, इसलिए गलत हो जाता है और मैसेज आपको बाद में रिट्रैक्ट करना पड़ता है और फिर बाद में आप ध्यान देते हो। एग्जाम में ऐसा मत करिएगा। Question number 30, which phylum shows a tissue level of organisation? क्या यार वही सवाल पूछ रहे हो, अभी कई बार कहा हम लोग ने टिश्यू लेवल की बात करेंगे, answer is the coelenterate. Cellular level की बात करिएगा इस जगह पर, तो यहाँ पर रहिएगा, ये सेलुलर है और ये असेलुलर है। असेलुलर ना मिले तो यूनिसेलुलर कह दीजिएगा, प्रेफर आप असेलुलर को कहिएगा। तो आंसर शुड बी द 30 का यस 3, बिल्कुल सही एक आंसर आ तो गया। भाई राम मोहन सोनी बहुत एक्टिवली काम कर रहे हैं, क्वेश्चन देखते धड़ाक से आंसर करते हैं। चलिए question number 31, in which of the following group all animals are hermaphrodite? Hermaphrodite का मतलब बाइसेक्सुअल बताना है, यानी आपको उस समूह का चु-, चुनाव करना है जहाँ पे सभी मेंबर, शायद तीन तीन मेंबर लिखे हैं बिल्कुल, जिसमें मेल फीमेल अलग-अलग ना होता हो। जैसे tapeworm, starfish and toad, तो ये दोनों के दोनों जानवर यूनिसेक्सुअल हैं। स्टारफिश के मेंबर मेल फीमेल अलग-अलग होते हैं, लेकिन सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म नहीं होती है, और एम्फीबिया में तो अलग-अलग ही हैं। फिर hydra, leech and tapeworm, sir hydra भी बाइसेक्सुअल है, लीच भी बाइसेक्सुअल है, tapeworm, answer should be the second. अभी तक थर्ड पढ़ लेते हैं। Hydra Ascaris, sir Ascaris unisexual है, तो सर फिर नहीं हो सकता। हाइड्रा होमोसेपियंस, अब हमें कर दिया था तो हम तो यूनिसेक्सुअल हैं ही हैं, कहना ही क्या, बिल्कुल second option. Lakshman Gupta third answer आप कर रहे हैं, सर कहाँ से कर रहे हैं आप? अगर इसका थर्ड कर रहे हैं तो गलत कर रहे हैं, और इसके पहले तो थर्ड था शायद, वो आंसर वो आपका लेट में आपने किया है। Second, second is the hydra, leech and tapeworm. Next question number 32, which one of the following animal phylum does not possess a coelom? यानी कौन सा ऐसा फाइलम है जहाँ सिलोम नहीं है? You have to select the acoelomate.
एसिलोमेट। और एसिलोमेट के सर एग्जाम्पल अगर लिखने हो तो हम तो सर पोरीफेरा भी लिख देंगे, देखिएगा अभी सर सिलेंट्रेटा भी लिख देंगे, टीनोफोरा भी लिख देंगे और प्लेटीहेलमिन्थीस भी लिख देंगे। भाई जहां सिलोम ना होता हो एसिलोमेट उसे कहते हैं, लेकिन इस जगह पर you have to prefer only the Platyhelminthes, क्योंकि सिलोम का जिक्र वहीं पर करिएगा जहां मेसोडर्म हो। अब जिसके पास मेसोडर्म नहीं है उससे सिलोम की कल्पना करना बेवकूफी है, तो हमें नहीं करना चाहिए। Yes, answer is the Platyhelminthes. लेकिन ध्यान रखिएगा, हो सकता है कुछ लोग लिख देते हो एसिलोमेट, पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा। अपनी एनसीईआरटी को यहाँ फॉलो करिएगा, उन्होंने सिर्फ एक डायग्राम बनाया है एसिलोमेट का, and that is only for the Platyhelminthes. Question number 33 पे आ जाते हैं। ट्रिप्लोब्लास्टिक अनसेगमेंटेड, ध्यान रखिएगा शब्दों को। Pseudocoelomate exhibiting the bilateral symmetry and the reproducing both asexually and sexually with the some parasitic form and the above description characteristic of phylum. भैया पढ़ते रहो चाहे जितना, उससे कोई हमको फर्क नहीं पड़ता है, दुनिया भर की बातें बताओ, आपने हमें लॉटरी लगा दी। स्यूडोसील आपने कहा नहीं कि हम उसे राउंड वर्म कहने जा रहे हैं, that is a round worm. Pseudocoel कहते ही वो एग्जाम्पल आंसर में आ जाएगा एंड that is round. अब हाँ ये अलग बात है, एस्केलमिन्थीज मिलना चाहिए वो भी ठीक है, देन नीमेटोडा मिलना चाहिए ये भी ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता है। दस तो आंसर तो आ गया होगा हमारे ख्याल से। यस, निमेटोडा देखिए मिल रहा है यहाँ पे, तो 33 का 2 बिल्कुल यस। फिर दीपिका सरवन फोर्थ आप आंसर कर रही हैं, यस सर पुराना आंसर है आपका। 33 सेकंड, सेकंड बिल्कुल। 34 canal system of the Porifera is concerned with, तो पोरीफेरा में yes we have an water canal system, water canal system. एक जरा शब्द का परहेज करिएगा, एक इकाइनोडर्मेटा में भी ऐसा शब्द इस्तेमाल होता है, इकाइनोडर्मेटा, वहां पे जो शब्द इस्तेमाल होता है उसे हम लोग कहते हैं water vascular system, water vascular system, ये है वाटर कैनाल सिस्टम। तो थोड़ा देखने में ऐसा लगता है कि सर एक ही जैसा है, लेकिन दोनों में डिफरेंसेस हैं। तो sir this canal system help in, ये कैनाल सिस्टम किस किस काम में आता है? न्यूट्रिशन बिल्कुल, इसी कैनाल सिस्टम के रास्ते, ऑस्टिया के रास्ते पानी अंदर आता है और उनसे न्यूट्रिएंट मिल जाते हैं। रेस्पिरेशन, उस पानी में ऑक्सीजन वगैरह डिसॉल्व होती है, उससे नरिशमेंट हो जाता है। सर गैमीट भी उसी के रास्ते आ जाते हैं। तो पूछा जा रहा है नॉट कंसर्न विद, भैया ये तो कंसर्न है, ये भी कंसर्न है, ये भी कंसर्न है, none of these. Yes, आंसर। अरे भाई कौन सा आंसर कर रहे हैं? थर्टी फोर, थर्टी फोर का आंसर करने को कह रहा हूं, आप लोग क्या आंसर, कोई फर्स्ट कर रहा है, कोई सेकंड कर रहा है, कोई डी कर रहा है, तो D is the answer. Farooq Siddiqui is given the correct answer. Ram Mohan Soni thirty four A क्यों कर रहे हैं? सवाल फिर नहीं पढ़ रहे हैं आप, दैट इज अ नॉट लिखा है, किस बात का ताल्लुक नहीं है कैनाल सिस्टम से, ये चूज करना है ताल्लुक। यही बात आपको सिखाई जा रही है कि आप ध्यान नहीं दे रहे हो। आपने देखा canal system is concern with, पहले लगाया न्यूट्रिशन, निकल लिए। ऐसी ही सिर्फ गलती बायो में होती है, ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपको कोई सवाल ना आता हो, मतलब रेयर होगा ऐसा, नब्बे में से नब्बे आते होंगे, लेकिन चार सवाल अपने पैर पे आप खुद ही गलत कर लो। प्लीज कोशिश करिए सही हो। थर्टी फाइव, एलिफेंटियासिस या filariasis is transmitted by, sir human health and disease में आप इस बीमारी को पढ़ते हैं। Yes, filaria is transmitted by the female Culex. ये फीमेल क्यूलेक्स इसे ट्रांसफर करती है, तो आंसर इज द यस, थर्टी फाइव का answer that is third, mosquito. तो ये मॉस्किटो में भी अगर लिखना होता तो मैं फीमेल क्यूलेक्स लिखता, लेकिन अब मॉस्किटो लिखा है तो इट्स ओके। अब जरा एक चीज और ध्यान रखिएगा, एक सवाल आता है इट इज कॉज्ड बाय, हालांकि शायद यहां पे ना हो, वो ट्रांसमिट की बात की थी, गलती से मत आ जाइएगा गफलत में। ट्रांसमिट किया तो हमने कहा कि सर फीमेल क्यूलेक्स, यस थर्टी फाइव का थर्ड ही सही है, लेकिन अगर ये सवाल पूछा जाता है कॉज्ड बाय और कॉज्ड बाय फाइलम का नाम बताइए, तो आप बताएंगे, आप बताएं इस बात को। अगर पूछा जाए elephantiasis is caused by member of which phylum, कौन सा ऐसा मेंबर है और वो किस फाइलम, यस वुचेरिया बिल्कुल सही है, कॉज्ड बाय वुचेरिया, लेकिन that belongs to which phylum. मैं ये पूछना चाहता हूं कि वो जो वुचेरिया आंसर आप कह रहे हैं, Wuchereria bancrofti, and that is present in which phylum? Yes, nematode is the correct answer, बिल्कुल सही आंसर किया आपने। यस सर, ऐसा नहीं है कि आप में से लोगों को आता नहीं है, सबको आता होगा ये बात, लेकिन सर करते क्या है ना इस सवाल में लोग ध्यान नहीं देते, ट्रांसमिट पूछा जा रहा है या कॉज्ड पूछा जा रहा है, और यही मैंने अपने करियर में इस सवाल में गलती देखी है, यही पॉइंट गलत होता और कोई ऐसी चीज गलत नहीं होती। चलिए thirty six, what is the common among the cockroach, scorpion and centipede? तो कॉकरोच, स्कॉर्पियन एंड सेंटीपीड तीनों के तीनों आर्थ्रोपोडा के मेंबर हैं, लेकिन बदकिस्मती से तीनों की क्लास अलग-अलग है। It belongs to class Insecta, It belongs to class Arachnida, शायद आप क्लास पढ़ना पसंद ना करते हो, और it belongs to class Myriapoda. मत याद करो, हम तो कुछ पॉइंट बताना चाहते थे। पूछा जा रहा है कौन सा कॉमन फीचर है। अब इस सवाल को लेकर कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, मैं वेट करूंगा आपके आंसर का। 36 का 1 आ रहा है, आंसर किया इन्होंने सर, यस। फिर सिराज अनवर ने भी 1 किया है, बिल्कुल सही है। दैट इज कॉमन वाली बात आएगी तीनों में, तो ज्वाइंटेड लेग होना चाहिए, बिल्कुल सही answer. First, first is the correct answer. Compound eye मत कर दीजिएगा answer, it's a feature of only Insecta, ये आर्थ्रोपोडा का फीचर नहीं है। ये एग्जैक्टली दिमाग में घुसेड़ लीजिए, क्योंकि आर्थ्रोपोडा में आप कॉकरोच पढ़ लेते हो तो आपको लगता है जो हमने कॉकरोच में पढ़ा वो आर्थ्रोपोडा का फीचर है। सर ऐसे सारे फीचर नहीं है, कंपाउंड आई सिर्फ इंसेक्टा का फीचर है, ये आर्थ्रोपॉड फीचर नहीं है। इसीलिए मैंने आपको क्लासेस बताई ताकि इनमें डिफरेंस नजर आए, इनकी क्लासेस अलग-अलग हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 37, आंसर सही था। Notochord is present throughout the life in, अभी आपको थोड़ी देर पहले एक सवाल पूछा गया था कि नोटोकॉर्ड जहां प्रेजेंट होता है और पूरी जिंदगी भर रहता है उन्हें हम लोग कहते हैं सिफेलोकॉर्डेटा। सिफेलोकॉर्डेटा। आप किताब में देखें तो किताब में एक ही एग्जाम्पल इसमें दिया हुआ है, दूसरा एग्जाम्पल दिया ही नहीं होगा, तो चेक कर लीजिएगा। सिफेलोकॉर्डेटा का एक एग्जाम्पल जो आपके में दिया होगा वही इसका आंसर होना चाहिए। I am waiting for your answer कि सर इसका आंसर 37, यस 37 का 3 एम्फिऑक्सस। सबसे पहले आंसर राम मोहन सोनी, इनका हाथ बहुत तेज चलता है। संदीप राव ने उनसे पहले आंसर किया। ये दोनों लोग बहुत एक्टिव हैं। यस इज नाइस, एग्जाम में भी एक्टिव ही रहे आप। 38 एनिलिड्स में भी, एनिलिड्स क्या हैं? क्या वो इक्वेटिक हैं? इक्वेटिक में मरीन और फ्रेश वाटर दोनों की बात की है, इंटरेस्टियल है, फ्री लिविंग है, पैरासाइट है। देखते हैं इक्वेटिक की बात करेंगे तो नेरिस याद करिए, नेरिस का जब ब्रीडिंग टाइम आता है तो इक्वेटिक हो जाता है। फ्री लिविंग की बात करें तो अर्थवॉर्म की बात करें, ठीक है। सर पैरासाइट की बात करेंगे तो हिरुडिनेरिया यानी लीच की बात करेगा, तो भैया एनलीडा तो सब जगह आ गया ना। फिर देखिए ना, नेरिस है, लीच है, अर्थवॉर्म, इस जगह पर animal kingdom में नेरिस और लीच की फोटो बनी है, अर्थवॉर्म की फोटो नहीं बनी है। वो इसलिए इस उम्मीद से नहीं बनाई कि आगे अर्थवॉर्म पूरा पढ़ोगे, उन्हें क्या पता बाद में एनटीए अर्थवॉर्म को हटा देगा। Yes answer is all of the above, बिल्कुल सही है।
चलिए 39, following mosquito used as a vector for the various disease. कौन से ऐसे मॉस्किटो हैं जो डिफरेंट डिफरेंट बीमारियों के वेक्टर हैं? वेक्टर बोले तो ट्रांसमिटिंग एजेंट है, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाते हैं। जैसे क्यूलेक्स आपने पढ़ा, इसे transmitting agent for the disease the filaria. Anopheles आपने पढ़ना है, that's a transmitting agent for the disease malaria. Aedes sir, yes dengue and chikungunya. At least dengue याद रखिएगा, वैसे चिकनगुनिया का भी जिक्र आपके ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज में एक जगह पर है। यस, आंसर इज द 39 का 4, बिल्कुल सही है, all of these. This next last question, question number 40, time भी हो रहा है हम लोग का। Which one of the following set of animal share the four chambered heart, यानी कौन से ऐसे ग्रुप का हम बात करेंगे समूह की जहां पे 4 चैम्बर्ड हार्ट होंगे। एम्फीबिया सर 3 चैम्बर, यहाँ पे इनकम्प्लीट 4 है, ये खाली 4 है तो ये नहीं हो सकता। Crocodile, bird and mammal, yes इन सब में 4 चैम्बर हैं। क्रोकोडाइल रेप्टाइल जरूर है but it is an exception. Reptiles में आपकी किताब में एनसीईआरटी में लिखा है 3 चैम्बर और एक नहीं दो जगह लिखा हुआ है, एक animal kingdom में लिखा है और दूसरा सर्कुलेटरी पाथवे में लिखा। मैं सहमत नहीं हूं। अगर आप 1 2 3 4 ऑप्शन दोगे तो मैं बोलूंगा रेप्टाइल में 3 चैम्बर है, लेकिन अगर हमसे लिखने को कहोगे तो मैं हमेशा लिखूंगा reptile has incomplete 4 chamber. 3 chamber और इनकम्प्लीट 4 चैम्बर कहने में अंतर है, इस बात को बिल्कुल समझ लें। आंसर बिल्कुल सही है, सभी लोग आंसर सही कर रहे हैं, यस। तो ये बात ध्यान रखिएगा, ये मैं क्लास में भी कहता हूं बात लोगों से कि इस जगह पर एनसीईआरटी की लाइन जाने, उसने 3 लिखा है एग्रीड, लेकिन अगर ऑप्शन में 1 2 3 4 होगा तो आंसर करेगा रेप्टाइल में 3 चैम्बर है। लेकिन अगर कहीं फिल करने को मिल जाए तो इनकम्प्लीट 4 करिएगा, वो ना मिले तो 3.5 चैम्बर कर दीजिएगा, 3 मत करिएगा। Sir crocodile, lizard and turtle कर देंगे तो सर टर्टल और लिजर्ड में 4 चैम्बर हैं ही नहीं। लिजर्ड फिर आ गया चौथे ऑप्शन में, ये भी नहीं है। Yes, these are the 40 question which we have discuss today in this chapter. तो यस, मैं फिर यही कहूंगा कि बड़ा अच्छा लगा कि आप अपने जो है इंटरैक्टिव बने हुए हैं, लेकिन फिर से कह रहा हूं कि सर जब भी आप चैट करते हैं तो हेलो हाय की बातें नहीं करेंगे, हम सिर्फ और सिर्फ अपने टॉपिक की बात करेंगे, इंटरैक्टिव बनिए, तभी हम लोग जो 1.5 घंटे आपको दे रहे हैं, टीचर दे रहा है, उसका फायदा आपको सिर्फ तब मिलेगा जब आप उस चैप्टर को पहले से प्रिपेयर कर लें और फिर प्रिपेयर हो के बैठें। आप दूसरों के चैट के ऑप्शन ना देखें, अपने आप आंसर को गूगल मत किया करिए।
चलिए आप लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, चैनल को शेयर करिए एंड यस, फिर लास्ट में जो हमेशा कहता हूँ सर अप्रिशिएट ज़रूर करिए, सर कमेंट अच्छा अच्छा करिए तो अच्छा लगेगा, यही बहुत है। यस, गुड नाइट, शब खैर।